Bridge foundations. Hi student, मैं हूं मंजीत सिंह और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं bridge foundation, railway bridge and tunnel subject में। तो इस चैनल में आप लोग का स्वागत है। अगर आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, जिससे कोई भी न्यू वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास तुरंत पहुंच जाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं bridge foundation. देखिए यहाँ पर bridge foundation में हम लोग मेन जो है वो तीन प्रकार के फाउंडेशन यूज करते हैं, pile foundation, well foundation and casson foundation. इस तीन फाउंडेशन के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि वैसे फाउंडेशन दो टाइप का होता है, shallow foundation and deep foundation. But यहाँ पर हम ब्रिज की बात करें तो ब्रिज में हमेशा हम डीप फाउंडेशन यूज करते हैं, डीप फाउंडेशन। तो ये जो तीनों फाउंडेशन की बात हम करने वाले हैं वो कैसा फाउंडेशन है, वो डीप फाउंडेशन है। तो पहला नंबर है आपका pile foundation. सेकंड नंबर इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे well foundation पे, एंड लास्ट कैजन फाउंडेशन। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग यही तीन फाउंडेशन आपके सिलेबस में दिया गया है, जो कि बीटीयूपी बोर्ड के बोर्ड से हम मैं आपको बता रहा हूँ। ये pile foundation क्या होता है? pile foundation देखिए, हम लोग एक बात तो जानते हैं कि ब्रिज में इनके तीन कंपोनेंट्स होते हैं, foundation, sub structure and super structure. इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं पहले वीडियो में। तो यहाँ पर सुपर स्ट्रक्चर और सब स्ट्रक्चर बनाना तो बहुत इजी है, easy means compare to foundation easy है, बट फाउंडेशन बनाना इतना आसान नहीं है। क्यों आसान नहीं है? क्योंकि फाउंडेशन यहाँ पे जो हम बनाते हैं ये हमेशा वाटर के अंदर होता है। ज़्यादातर अगर आप नदी के ऊपर बना रहे हैं तो ये फाउंडेशन जो होता है आपका वो वाटर के अंदर होता है, जहाँ की हमें दिखाई भी नहीं देता है। कई बार ऐसा होता है कि बहुत ही गहराई में पानी वहाँ पे होता है और वहाँ पर हमें फाउंडेशन बनाना होता है, जबकि सब स्ट्रक्चर सुपर स्ट्रक्चर आपको बिल्कुल सामने दिखाई देता है तो आप उसको बना सकते हैं। अगर फ्यूचर में किसी भी मेंबर में कोई कमी आती है तो आप एक्सचेंज भी कर सकते हैं, अगर सब स्ट्रक्चर या सुपर स्ट्रक्चर में यूज किया गया है तो। बट फाउंडेशन केवल एक बार ही बनाई जाती है, उसको आप उसका कोई भी दूसरा मेंबर आप रिप्लेस नहीं कर सकते हैं। इसलिए बहुत ही सोच समझ के फाउंडेशन बनाई जाती है।
तो pile foundation की हम बात करेंगे। pile foundation का यूज तब करते हैं जब वहाँ पर कंसंट्रेटेड लोड लग रहा हो, जब पॉइंट लोड एक्ट करता है वहाँ पर हम pile foundation यूज करते हैं, या जब उस सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी काफ़ी कम होती है, या वहाँ की जो सॉइल है उसकी जो हार्ड लेयर है वो काफ़ी नीचे डेप्थ पर मिलती है, तो वहाँ पर pile foundation बनाई जाती है। फिर से मैं रिपीट करूँगा, pile foundation कब बनाई जाती है? जब वहाँ पर जो लोड लगता है वो एक पॉइंट लोड लगता है या कंसंट्रेटेड लोड लगता है, या वहाँ की सॉइल की जो बियरिंग कैपेसिटी है, मिट्टी की जो बियरिंग कैपेसिटी है वो काफ़ी कम होती है, तब pile foundation अपनाई जाती है। या मिट्टी यानी सॉइल का जो ऊपरी लेयर है वो बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही जब सॉफ्ट होगा तो ऊपर से जो भी सुपर स्ट्रक्चर और सब स्ट्रक्चर का लोड ट्रांसफ़र होकर के फाउंडेशन पे आ रहा है, और वो फाउंडेशन जब सॉइल पे ट्रांसफ़र करेगा, जब वहाँ की सॉइल सॉफ्ट होगी तो उस लोड को ये बियर नहीं कर पाएगा और वहाँ का स्ट्रक्चर फेल हो जाएगा। इसलिए हम अगर मान लीजिए वहाँ की लेयर ऊपर वाली जो सॉफ्ट, अ, सॉइल की सॉफ्ट, सॉफ्ट लेयर अगर है और काफ़ी नीचे डेप्थ पे हार्ड लेयर है उसका, तब हम वहाँ पर pile foundation बनाते हैं। कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि जब कुछ एरिया में जो नीचे ग्राउंड वाटर होता है उसका जो लेवल होता है वो, अ, वर्षा में काफ़ी घटाव बढ़ाव होता है, उसमें कभी ऊपर आ जाता है कभी नीचे आ जाता है, जिसकी वजह से वहाँ का जो सॉइल है उसमें मॉइस्चर आ जाता है, जिसे वाटर लॉगिंग कहते हैं। वाटर लॉगिंग काफ़ी नमी क्षेत्र जो होता है तो वहाँ पर भी हम pile foundation बनाते हैं। ठीक है, pile foundation बनाते कैसे हैं देखिए, कुछ स्पेसिंग पे हम 3 से 30 मीटर लंबाई की ये पाइल हम यूज करते हैं। 3 से 30 मीटर लंबाई की पाइल हम यूज करते हैं। यह पाइल टिम्बर का भी बना हो सकता है, कंक्रीट की भी बनी हो सकती है और स्टील, इन सब मटेरियल की बनाई जाती है। इनको करते क्या है कि हम कुछ जहाँ पर भी हमें पाइलिंग करना होता है वहाँ पर हम इनको, जैसे मान लीजिए टिम्बर का है या स्टील का है, उनको हम वहाँ पर रख करके किसी भारी हथौड़े से उसको ठोक करके उसको ज़मीन में धंसा दिया जाता है। ज़मीन में धंसा देने के बाद, या मान लीजिए कंक्रीट का अगर हमें बनाना है ना, तो उसमें हम क्या करते हैं, अर्थ के ऊपर होल कर लेते हैं। होल करने के बाद उसी में कंक्रीट भर देते हैं, तो उसी शेप में कंक्रीट एक पाइल का काम करने लगता है। ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं, पाइल बोलते हैं। फिर लास्ट में इसके ऊपर पाइल बनाने के बाद इसके ऊपर हम क्या करते हैं, एक स्लैब डाल देते हैं और उस स्लैब के ऊपर पूरी स्ट्रक्चर बनाई जाती है। देखिए फिगर में देखिए आपको क्लियर हो जाएगा किस तरीके से यहाँ पर बनाया गया है। आपके सामने ये तीन फिगर दिखाया गया है। इन फिगर को आप ध्यान से देखिए, आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आ जाएगा कि pile foundation क्या होता है। देखिए यहाँ जहाँ पे मैंने सर्कल बनाया, यहाँ पे देखिए आप, अब यहाँ की जो सॉइल हो होगी, हो सकता है इसकी बियरिंग कैपेसिटी काफ़ी कम होगी। तो नीचे देखिए एक पाइल यहाँ पे बनाया गया है, एक यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, इन डिफरेंट जगह पे जो है बना दिया गया है। और लास्ट में अब क्या किया जाएगा ना, यहाँ से ये कॉलम बना दिया जाएगा, ऊपर की तरफ आएगा, फिर वहाँ पे स्लैब डाल देंगे। स्लैब डाल करके अब उस पूरे एरिया में हम कोई भी बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का काम या ब्रिज कंस्ट्रक्शन का काम वहाँ पर हम कर सकते हैं। अब इससे होता क्या है ना कि अब वहाँ पर फाउंडेशन जो होगा, यानी पूरा सब स्ट्रक्चर या सुपर स्ट्रक्चर, पूरा लोड कहाँ पे ट्रांसफ़र करेगा, लास्ट में आपका इस फाउंडेशन पे करेगा। और ये फाउंडेशन कहाँ पे लोड को ट्रांसफ़र करेगा, नीचे करेगा, जहाँ पर हार्ड सॉइल है आपका। यहाँ पर देखिए, इस वाटर में देखिए, यहाँ पर भी जगह जगह पाइल कर दिया गया है। अब इसके ऊपर हम स्लैब डाल करके कोई भी स्ट्रक्चर यहाँ पर हम बना सकते हैं। यहाँ पर भी देखिए, इसे बोलते हैं pile foundation. समझ में आया आपको? फिर से मैं रिपीट करता हूँ, इसमें करते क्या है कि उस एरिया में जहाँ पर हमें कंस्ट्रक्शन का काम करना होता है, जगह जगह क्या करते हैं, पाइलिंग कर लेते हैं। पाइलिंग का मतलब क्या होता है, या तो जैसे मान लीजिए टिम्बर का पाइल अगर यूज करना है तो हम टिम्बर को किसी हथौड़े से ज़मीन पे धंसा लेंगे जगह जगह बीच बीच में, या मान लीजिए स्टील का करना है तो स्टील को हम धंसा लेंगे, या कंक्रीट का करना है तो वहाँ पर होल करके कंक्रीट, सीमेंट कंक्रीट वहाँ पर भर देते हैं। ठीक है, भरने के बाद हम उसके ऊपर पे टॉप लेवल पे क्या करते हैं, एक हम स्लैब डाल देते हैं। वो स्लैब हमारा एक एज ए पीसीसी काम करने लगता है। पीसीसी मतलब वहाँ का जो एरिया है एक हमें प्लिंथ लेवल जैसा वहाँ पर बन जाता है, सरफेस एरिया एक हमारा बन जाता है और उसी के ऊपर हम स्ट्रक्चर को बना देते हैं। तो होता क्या है कि पूरा लोड लास्ट में किस पे ट्रांसफ़र होगा, उस स्लैब पर आएगा और स्लैब किसको ट्रांसफ़र कर देगा, उस पाइल पे, pile foundation पे कर देगा। और ये pile foundation बहुत ही ईजिली सॉइल पे डिस्ट्रीब्यूट कर देता है, जो कि काफ़ी नीचे गहराई तक बनाया गया होता है। ठीक है, तो ये आपका pile foundation है। अब मैं नेक्स्ट बात करूंगा well foundation की। well foundation आजकल इसका यूज बहुत ज़्यादा किया जाने लगा है। well foundation का यूज आपको अक्सर मिलेगा, well foundation का यूज। देखिए well foundation एक प्रकार का casson foundation होता है, casson foundation आपका होता है। ठीक है, आप फिगर देखिए आपको समझ में आ जाएगा चीज़ें। ये है आपका well foundation. Well foundation एक प्रकार का casson foundation होता है। कैजन का मतलब होता है बॉक्स, बक्सा जिसे बोलते हैं। इसका यूज कहाँ पे करते हैं, जहाँ पर रिवर में पानी भरा हुआ होता है। जब रिवर में पानी भरा हुआ होता है तो वहाँ पर देखिए फाउंडेशन बनाना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। तो हम कैसे करते हैं, यह एक प्रकार का कैजन होता है जो कि वहाँ पर हम कैजन को हम क्या करते हैं, वहाँ पर पानी जहाँ भरा हुआ होता है वहाँ पर रख करके पहले वहाँ के पानी को रोक दिया जाता है। पानी को रोकने के लिए कॉफर डैम का यूज किया जाता है। कॉफर डैम से पानी को रोक दिया जाता है। उसके बाद वेल के शेप में, यानी एक कुआं के शेप में हम वहाँ पर कंस्ट्रक्शन करते हैं। वेल के शेप में जब वहाँ बनाते हैं हम, वहाँ से पूरा पानी को निकाल दिया जाता है। पानी निकलने के बाद हम वेल के शेप में वहाँ पर हम कंस्ट्रक्शन का काम कर लेते हैं, जैसा कि आपको डायग्राम में दिख रहा होगा। एक वेल की तरह हम चारों तरफ वॉल बना लेते हैं। उसके बाद बीच में क्या करते हैं, बीच में वहाँ पर हम सैंड या बालू भर देते हैं। ठीक है, आप एग्जाम्पल पे अगर देखना चाहेंगे तो काफ़ी आपको इंडिया में बहुत सारे well foundation आपको मिल जाएगा। ठीक है, इसका यूज कब करते हैं, जब जहाँ पर हैवी लोड लगाता है, हैवी लोड अगर लग रहा है तो वहाँ पर well foundation यूज करेंगे हम। जहाँ की सॉइल बोल्डर जैसा है, बोल्डर आप जानते हैं, जब बोल्डर वो होता है जब वहाँ के जो स्टोन की साइज 300 मिलीमीटर से ज़्यादा होती है तो उसे बोल्डर बोलते हैं। तो वहाँ पर हम well foundation यूज करते हैं। या अपलिफ्ट प्रेशर जहाँ पर होता है, अपलिफ्ट प्रेशर मीन्स होता है कि जो ऊपर के डायरेक्शन में प्रेशर लगता है, जैसे मान लीजिए कोई ट्रांसमीटर टावर ले लीजिए आप, जो कोई टावर ट्रांसमीटर टावर जो लगा हुआ होता है वो काफ़ी हाइट पे लगा हुआ होता है, तो वहाँ पर क्या होता है, अपलिफ्ट प्रेशर लगता है, यानी ऊपर की तरफ प्रेशर लगता है, तो वहाँ पर हम well foundation का यूज करते हैं। well foundation होता क्या है ना कि ये वेल के शेप में बना हुआ होता है और इसके नीचे आप देखेंगे ना तो एक कटिंग एज लगा हुआ होता है। इसके तली में आप देखेंगे ना तो नीचे कटा हुआ एक कटिंग एज लगा होता है। ये जो well foundation है आपका, ये ऊपर और नीचे दोनों डायरेक्शन में ओपन होता है, खुला हुआ होता है। और इसके सबसे नीचे बॉटम वाले लेवल पे आप देखेंगे तो कटिंग एज लगा होता है, यानी उसका जो कटिंग एज लगा होता है ना वो क्या करता है, सॉइल को काटता हुआ अंदर की तरफ धंसता हुआ चला जाता है। उस कटिंग एज से मिट्टी को काटते हुए उसको अंदर तक डालते हुए चले जाते हैं। ठीक है, और आप जानते हैं कि जहाँ पर वाटर का फ्लो ज़्यादा होता रहता है वहाँ पर मिट्टी का जो नदी का जो लेवल है वहाँ पर स्कूलिंग होता रहता है, निघर्षण होता रहता है, तो वहाँ पर इस फाउंडेशन को अपनाते हैं हम लोग। आजकल काफ़ी इसका प्रचलन ज़्यादा हो गया है। यह ब्रिज में या वैली के लिए बहुत काफ़ी समय से भी अपनाई जा रही है और आज भी इसको हम अपनाते हैं। तो इस फाउंडेशन का जो कंस्ट्रक्शन होता है एक वेल के तरह ही किया जाता है, इसीलिए इसका नाम well foundation रखा गया है। ठीक है, इसमें होता क्या है कि अब ये well foundation बनाने से क्या होता है ना कि जितना भी लोड लगता है, जितना भी आपका लोड लगेगा, ये काफ़ी नीचे, मिट्टी के काफ़ी नीचे वहाँ पर इस लोड को ट्रांसफ़र कर देता है। ठीक है, तो ये है आपका well foundation. आपको क्लियर समझ में आ गया होगा। देखिए यहाँ पर एक डायग्राम बना हुआ है, यहाँ पर एक कॉफर डैम बना देते हैं, उससे पानी को चारों तरफ रोक दिया जाता है। चारों तरफ रोकने के बाद हम क्या करते हैं, ये जो वेल के शेप में एक बॉक्स बना हुआ होता है, इस बॉक्स को क्या करते हैं ना कि वहीं पर ज़मीन पे जहाँ हमें लगानी होती है वहीं पर इसको धंसाते हुए चले जाते हैं, मिट्टी को काटती हुई चली जाती है। बाद में इसके पानी को देखो किस तरीके से निकाला गया है, यहाँ के सॉइल और पानी को जो है बाद में निकाल दिया जाता है, फिर यहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम कर दिया जाता है। देखिए यहाँ पर ये well foundation यूज किया गया है, बाद में आपको इस तरीके से दिखाई देगा ये well foundation. ये है देखिए कुएं के शेप में बनाया गया है ये, ठीक है, यह है well foundation आपका। यहाँ पर भी देखिए ये कौन सा फाउंडेशन है, well foundation है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका casson foundation. Casson foundation एक well foundation की तरह ही होता है। इसमें कैसन यानी बॉक्स, कैसन का मतलब होता है बॉक्स, एक वेल के शेप में बॉक्स बना हुआ होता है। दोनों में डिफरेंट क्या है देखिए, well foundation में ये होता है ना कि हमें जहाँ पर फाउंडेशन को बनाना होता है वहीं पे कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, वहीं पर कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं। जबकि casson foundation में ऐसा नहीं होता। कैसन हम पहले से ही बना लेते हैं, बना के उसको लेके आते हैं, जहाँ पर ये फाउंडेशन हमें casson foundation बनाना होता है वहाँ पर इसको डाल इसको डाल दिया जाता है, वहीं पर रख दिया जाता है। इसका यूज कहाँ पर करेंगे, जैसे मान लीजिए पानी काफ़ी गहराई में वहाँ पर भरा हुआ है, जब बहुत गहराई में फाउंडेशन वहाँ वहाँ पे पानी भरा हुआ है तो वहाँ पर हम pile foundation या well foundation नहीं बना पाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर हमें काफर डैम से पानी रोकना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। देखिए, अगर काफर और डैम बनाने से अगर आप पानी को रोक सकते हैं तो वहाँ पर well foundation ही यूज करेंगे। जब हमें लगता है कि काफर डैम बनाने से भी वहाँ पे पानी हम नहीं रोक पा रहे हैं, तब उस स्थिति में हम casson foundation यूज करते हैं। casson foundation हम अलग से बना के लेके आते हैं और वहाँ पर शिप से या नाव से वहाँ पर ले जाते हैं, उसको हम डाल देते हैं। अब इसके ऊपर सेल्फ वेट भी बढ़ाते हैं हम। कई बार ऐसे जब मान लीजिए हमें जहाँ पर डालना होता है तो इस कैसन के ऊपर हम कुछ ऐसे जैसे टिम्बर या स्टील या कंक्रीट कोई इस ऐसा चीज़ होता है जो कि उसके ऊपर रख दिया जाता है, जिससे सेल्फ वेट की वजह से वो नीचे अंदर चला हुआ जाए। casson foundation हम वहीं पे बनाते हैं। अक्सर आप देखेंगे हमेशा वाटर के ऊपर इसका जो ऊपर टॉप वाला लेवल रहेगा ये वाटर के काफ़ी ऊपर रहता है, ये नहीं कि पूरा डूबा हुआ रहता है। देखिए यहाँ पर आप डायग्राम में देखिए, यह है casson foundation. देखिए इसको अलग से बना करके यहाँ पे डाला गया है, इसको अलग से लाया गया है, अलग से लाया गया, यहाँ पर इसको डाल दिया गया है, रख दिया गया है इसको, ठीक है। बाद में क्या करते हैं, इसमें सीमेंट कंक्रीट भर देते हैं। बाद में इसमें क्या करेंगे, सीमेंट कंक्रीट भर देते हैं। देखिए यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर ये पानी भरा हुआ है और यहाँ पर भरे हुए पानी में, क्योंकि यहाँ के पानी को हम नहीं रोक पा रहे थे, कॉफर डैम बना के जब अगर रोक लेते तो well foundation यूज करते, जब नहीं रोक पाए तो अलग से वही कैजन बना करके यहाँ पर डाल दिया गया। डालने के बाद क्या किया जाएगा, अब इसमें कंक्रीट भर दिया जाएगा। यहाँ नीचे भी देखिए आप, यहाँ पर भी casson foundation यूज किया जा रहा है।
कैजन जो होता है ये टिम्बर का भी बना हुआ होता है, स्टील का भी बना हुआ होता है, कंक्रीट का भी बना होता है, बट ये वाटर प्रूफ होता है। ये अंदर से तो होलो सिलेंडर के शेप में होता है, अंदर से खोखला होता है। ये ये पूरा सॉलिड फॉर्म में नहीं होगा, पूरा भरा हुआ रहेगा तो फिर कैसे उसको वहाँ से ले आने में प्रॉब्लम होगा। ये हमेशा खोखला होता है, सिलेंडर के शेप में होता है। इसको कहीं अलग से बना करके नाव से या शिप से उसको लेके आते हैं, पानी के भीतर अंदर जहाँ भी हमें इसको casson foundation बनाना होता है वहाँ पर इसको खड़ा कर दिया जाता है। फिर बाद में उसमें सीमेंट कंक्रीट भर दिया जाता है। सीमेंट कंक्रीट भर जाने के बाद अब ये सॉलिड फॉर्म में बन जाता है, काफ़ी हैवी ब्लॉक के रूप में ये नदी के तल पर स्थिर हो जाता है। ठीक है, फिर इसी स्ट्रक्चर के ऊपर हम चाहे अबेटमेंट बनाना है तो अबेटमेंट बनाएंगे, या विंग वॉल बनाएंगे, या पियर्स बनाएंगे। ठीक है, तो दोनों में डिफरेंट आपको समझ में आ गया होगा। well foundation, casson foundation लगभग मिलता जुलता है, बस दोनों में डिफरेंट यही है कि well foundation में हम वहीं पे कंस्ट्रक्शन करते हैं क्योंकि वहाँ पर कॉफर डैम बना करके पानी को रोक दिया जाता है और हमें स्पेस मिल जाता है काम करने के लिए। फिर वहाँ पर हम वही कैजन वहाँ पर भी यूज करते हैं। ठीक है, कैजन वहाँ पर यूज करते हैं, वहाँ पर पानी को तो रोका ही रह, रह जाता है, फिर उसी शेप में वहाँ पर हम बना देते हैं। जबकि casson foundation में क्या होता है, अलग से बॉक्स में बना के लेके आते हैं, वहाँ पर डाल देते हैं। ठीक है, तो यही तीन टाइप का फाउंडेशन आपको पढ़ना था यहाँ पर, आपके सिलेबस में यही तीन फाउंडेशन थे। तो स्टूडेंट मैं समझता हूँ आपको समझ में आ गया होगा, इतना डिफिकल्ट नहीं है, बहुत ईजी है। एक बार मैं फिर से रिपीट करूँगा तीनों, बहुत ही शॉर्टकट में, अगर आप समझना चाहें तो समझ लीजिए। ठीक है, पहले मैं बात करूँगा pile foundation का। तो देखिए, pile foundation का यूज हम वहाँ पे करते हैं जहाँ पर वहाँ की जो वहाँ पर कंसंट्रेटेड लोड एक्ट करता है, या संकेंद्रीय भार लगता है, या बिंदु भार लगता है। ठीक है, वहाँ पर हम यूज करते हैं। या वहाँ की सॉइल की जो ऊपर वाली लेयर होती है उसकी बियरिंग कैपेसिटी काफ़ी कम होती है, या ऊपर आपकी जो मिट्टी है काफ़ी सॉफ्ट सॉइल है और हार्ड सॉइल हमें काफ़ी नीचे गहराई पे मिलती है, या वहाँ का जो एरिया है, वहाँ की जो सॉइल है वो काफ़ी नमी में होता है, हमेशा वाटर लॉगिंग की वजह से हमेशा नमी रहता है वहाँ पर, तो वहाँ पर हम pile foundation यूज करते हैं। pile foundation होता क्या है, यह आपका तीस, तीन मीटर से तीस मीटर लंबाई की हो सकती है, या टिम्बर का भी बना हुआ हो होता है, कंक्रीट का भी होता है, स्टील की मटेरियल की बनाई हुई होती है, या, या प्री, प्री कॉस्ट भी होता है, या वहीं पे कॉस्टिंग भी कर सकते हैं हम वहीं पर। ठीक है, इनको करते क्या, अगर आपसे आपका पहले से ही बना हुआ है पाइल तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, ज़मीन पर रख करके उसे किसी भारी हथौड़े से चोट मार करके उसको हम धंसा देते हैं ज़मीन के अंदर। धंसाने के बाद ऊपर हम एक स्लैब बना देते हैं। वो स्लैब हमारा एक एक प्लेन सरफेस का कार्य करता है। फिर इसके ऊपर हमें जो भी वॉल, दीवार, फाउंडेशन, जो भी आगे का स्ट्रक्चर हमें बनाना होता है, जैसे ब्रिज की बात करें तो उसके ऊपर आप पियर्स बनाएंगे या अबेटमेंट बनाएंगे या विंग वॉल बनाएंगे, जो भी स्ट्रक्चर बनाना होगा उसके स्लैब के ऊपर हम बना लेते हैं, ठीक है। या कई बार ऐसा होता है कि हम टिम्बर या स्टील का नहीं, कंक्रीट अगर हमें बनाना था, कंक्रीट का ज़्यादातर हम क्या करते हैं, अगर प्री कॉस्ट नहीं यूज करते हो तो ज़मीन पे वहाँ पे होल कर लिया जाता है। होल करने के बाद उसी में कंक्रीट, सीमेंट कंक्रीट बना के भर दिया जाता है, तो वो pile foundation बन जाता है वहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ये तीनों डायग्राम से आप समझ जाएंगे pile foundation क्या होगा। well_foundation की अगर मैं बात करूँ तो well_foundation में देखिए आप यहाँ पर देखिए, ये है well_foundation आपका, ठीक है। यहाँ पर नीचे आप देखेंगे ना तो कटिंग एज बना हुआ है। ये ये कटिंग एज क्या करता है, मिट्टी को काटता है, काटते हुए अंदर ज़मीन की तरफ धंसता हुआ चला जाता है। यह ऊपर से भी ओपन होता है और नीचे से भी ओपन होता है। ये दोनों साइड से हमेशा ऊपर होता है। बाद में इसके अंदर क्या करते हैं, बालू भर देते हैं, सॉइल भर देते हैं। तो well_foundation आपका एक प्रकार का casson foundation होता है। इसका यूज वहाँ पर करते हैं जहाँ पर पानी भरा हुआ होता है। काफ़ी जब पानी वहाँ पे भरा हुआ होता है तो हम क्या करते हैं, कॉफर डैम का यूज करते हैं। कॉफर डैम से हम क्या करते हैं, पानी को रोक लेते हैं। पानी रोकने के बाद अगर मान लीजिए कुछ पानी का मात्रा वहाँ पर है तो उस पानी को हम निकाल देते हैं। निकालने के बाद अब हम क्या काम करेंगे, वहाँ पर हम कंस्ट्रक्शन का काम करेंगे। फिर कुल मिला के हमें वहाँ पर पानी वहाँ से हटा देना होता है और वहीं पर हम जहाँ पर हमें फाउंडेशन बनाना होता है वहीं पर हम कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, ठीक है। अब हम बात करें casson foundation की। देखिए ये well_foundation के एग्जाम्पल है, आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। यहाँ पर पानी निकलता हुआ दिखाया गया है। देखिए कैसे पानी को निकाला जाता है लास्ट में। यहाँ पर यहाँ पर स्ट्रक्चर देखो बनाया जा रहा है और आपको दिखाई भी दे रहा है किस तरीके से लग रहा है। यहाँ पे देखो बना हुआ बिल्कुल कंप्लीट आपको दिखाई दे रहा है well_foundation। यहाँ पर भी अंडर कंस्ट्रक्शन है ये भी आपका। अब हम बात करें casson foundation का, तो casson foundation, कैजन का मतलब होता है एक बक्सा, एक बॉक्स बना हुआ। तो ये क्या होता है कि ऊपर और नीचे से ये भी ओपन होता है, खुला हुआ होता है, अंदर से खोखला होता है, सिलेंडर के शेप में होता है ये। इसको हम ये क्या करते हैं, जब हम पानी की गहराई जहाँ पर ज़्यादा होता है और वहाँ पर हम कॉफर डैम से पानी को नहीं रोक पाते हैं, तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, किसी दूसरे स्थान पर ये कैजन बना के लेके आते हैं, नाव या शिप की सहायता से लेके आते हैं और वहाँ पानी में जहाँ पर भी हमें बनाना होता है वहाँ पर पानी के अंदर डाल देते हैं। उसकी गहराई का हम पता पहले से ही कर लेते हैं कितनी गहराई की है वो, उसी हिसाब से इसका हम डेप्थ चॉइस कर लेते हैं, डिज़ाइन कर लेते हैं, क्योंकि वाटर लेवल से हमेशा ऊपर होना चाहिए ये। फिर बाद में क्या करते हैं, इसमें सीमेंट कंक्रीट भर देते हैं। जब सीमेंट कंक्रीट भर देंगे एक सॉलिड ब्लॉक की तरह बन जाता है ये, ठीक है। फिर इसके ऊपर हम फिर इसी के ऊपर पियर्स बनाएंगे या अबेटमेंट बनाएंगे या विंग वॉल बनाएंगे या जो भी स्ट्रक्चर बनाना होगा हम इसी के ऊपर फिर बनाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मैं समझता हूँ कि ये चैप्टर आपको बहुत अच्छे से क्लियर समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई कन्फ्यूजन डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं, उसका रिप्लाई मैं दूंगा। बट इतना कठिन वैसे टफ नहीं है, बहुत ईजिली है। फिगर से देख के आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, ओके स्टूडेंट्स, फिर मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट चैप्टर के साथ। अगर आप लोगों ने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे कोई भी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहे। और सिविल इंजीनियरिंग अगर आप स्टूडेंट्स हैं तो सिविल से रिलेटेड बहुत सारी लेक्चर्स यहाँ पर आपको मिलते रहेंगे। ओके, धन्यवाद।